Hello everyone, this is Avi Jain, welcome to our YouTube channel Saraswati Vidya Pathshala. अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप हमारी लेटेस्ट वीडियो को देख सकें। अब हम अपने आगे की सीरीज स्टार्ट करते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर है सिक्सटीन, ठीक है, प्रश्न नंबर सोलह। तो ये क्या है? वुड कट पेंटिंग में निहित चरणों का सही क्रम बतलाइए। वुड कट पेंटिंग में जो स्टेप्स हैं उसका हमें सही क्रम बताना है, ठीक। तो कोई सा भी ऑप्शन ले लेते हैं। सपोज हमने बी ऑप्शन लिया है तो इसमें सबसे पहले क्या है, उत्कीर्ण है, फिर रोलर से ब्लॉक पर रंग फैलाना, स्पून से रगड़ना, कागज पर छापा उतारना, ठीक है। तो अब क्या होगा, कोई सा भी ऑप्शन हमने ले लिया, बी ले लो, सी ले लो, कोई सा भी ले लो। तो भाई वुड कट है, वुड कट में हम क्या करेंगे, कोई भी चीज़ बनाएंगे और उसके बाद उसको क्या करेंगे, उसको उत्कीर्ण करेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद जब वो उत्कीर्ण हो जाएगी तो उसके बाद उस पर क्या लगाएंगे, हम रंग लगाएंगे, ठीक है, रंग लगाएंगे। फिर रंग जब हमारा लग जाएगा तो हम क्या करेंगे, उसे कोई घोटनी होगी या कोई चम्मच होगी तो उसे, या कोई भी शीशी होगी जिसका तल एक सार हो, समान हो, ठीक है, उससे उसको रगड़ेंगे, ठीक है। फिर क्या होगा, उसके बाद स्पून से हमने उसको रगड़ दिया, ठीक है। फिर उसके बाद कागज़ पर क्या करेंगे, उसका प्रिंट ले लेंगे। तो हमारी ये प्रोसेस इसमें रहेगी, ठीक। तो हमारा ऑप्शन कौन सा बैठेगा, जिसमें पहले नंबर पे उत्कीर्ण आए, दूसरे पे हम उस पर रंग लगाएं, तीसरे पे उसे किसी चीज़ से रगड़ें, अब चौथे पे उसका प्रिंट लें। तो इसमें ऑप्शन नंबर बी ही है जो हमने लिया था, तो वही क्या है, इसका करेक्ट आंसर है। पहले हमने उत्कीर्ण किया, फिर रंग लगाया, फिर उसके बाद स्पून से रगड़ा, किसी भी चीज़ से रगड़ा जो समतल है, उसके बाद उसके कागज़ पर उसका प्रिंट लिया, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर, कांटे का प्रयोग। जो कांटा है वो क्या है, कांटे एक विशेष कत्थई लाल या काला चौक या एक क्रेयॉन होता है और इसका प्रयोग लिथोग्राफी में होता है, ठीक है। तो इन क्रेयॉन से क्या होता है, इन क्रेयॉन या पेंसिलों से शिला पर कलाकार अपना चित्र बनाते हैं लिथोग्राफी में। अब लिथोग्राफी के बारे में कुछ बात करते हैं। तो लिथोग्राफी क्या है, लिथोग्राफी इस पद्धति में क्या होता है कि जिस धरातल पे छपाई होती है वो छूने में क्या होती है, समतल होती है, प्लेन होती है बिल्कुल, ठीक है। और हाथ में छूने पर उसमें एक अच्छा आभास होता है, एक प्लेन उतार चढ़ाव का आभास नहीं होता, इसमें प्लेन आभास होता है। तो इस पद्धति में जो आकृतियाँ होती हैं वो धरातल पर उल्टी बनाई जाती है, ठीक है। कैसी बनाई जाती है, उल्टी बनाई जाती है, मिरर इमेज बनाई जाती है। और इस प्रकार की पद्धति में छाया प्रकाश का प्रभाव भी हम इसमें दिखा सकते हैं, ठीक है। किस चीज़ का प्रभाव दिखा सकते हैं, छाया प्रकाश का, ठीक। और क्या है, इसमें, इस पत्ती में लीथो पत्थर होता है, जिसमें क्या होता है, चूने की मात्रा अधिक होती है, ठीक है। और धातु की प्लेट होती है और कपड़ा होता है, सिल्क कपड़ा विशेष प्रकार का अलग ही होता है जो ये प्रयोग में आता है इसमें में, ठीक है। इंग्लिश में आप इसको मतलब जब आप पेपर करेंगे तो आप इंग्लिश में वर्ड ज़रूर देखिएगा, क्योंकि हम लोगों को कुछ वर्ड्स इंग्लिश में ज़्यादा पता होते हैं और हिंदी में इतना नहीं पता होता। कुछ स्पेल मिस्टेक भी हो जाती है, हिंदी में हम वो वर्ड समझ भी नहीं पाते और लेकिन इंग्लिश में शब्द वैसा का वैसा ही लिखा आता है, उसमें चेंज नहीं होता। हिंदी में कुछ शब्द चेंज हो जाते हैं, तो इस बात पर ध्यान देना, एग्ज़ाम में हिंदी और इंग्लिश दोनों पर ही ध्यान देना, ठीक है। इंग्लिश भी देख लेना अगर किसी चीज़ का हिंदी मीनिंग समझ ना आए। तो तैल मुद्रण, तैल मुद्रण को इंग्लिश में ओलियोग्राफी भी बोलते हैं और जो ओलियोग्राफी का मैच है ये प्लेनोग्राफी है, मतलब समतल सतह, लिथोग्राफी, ठीक है। धातु उत्कीर्ण, अब धातु उत्कीर्ण क्या है? धातु उत्कीर्ण का मैच किससे होगा भाई? धातु किसमें यूज होती है, मेटल किसमें यूज होता है? मेटल हमने किसमें यूज किया था? इंटैग्लियो में यूज किया था, ठीक है। अब कास्ट उत्कीर्ण, कास्ट उत्कीर्ण मतलब वुड एंग्रेविंग, वुड एंग्रेविंग किसमें था? हमारा रिलीफ प्रिंटिंग में था, ठीक है। उसके बाद आता है सिल्क स्क्रीन, सिल्क किसमें है? सिल्क जो है स्टेंसिल, सिल्क में स्टेंसिल मतलब सैरीग्राफी, और उसमें क्या बनाए जाते हैं? स्टेंसिल। तो ये कौन सी प्रिंटिंग है? स्टेंसिल प्रिंटिंग, ठीक है। तो तैल मुद्रण का किससे मैच हुआ? प्लेनोग्राफी से, धातु का इंटैग्लियो से, कास्ट का रिलीफ से और सिल्क का स्टेंसिल से, ठीक है। तो अब हम इसके ऑप्शंस भी देखते हैं। तो हमारा ऑप्शन कौन सा सही बैठेगा भाई? हमने ओलियोग्राफी का थर्ड लगाया था तो ए का थर्ड डी वाला ये बैठता है डी, ठीक है। तो अब हम ए बी सी डी करके भी देखेंगे तो इसमें कोई फ़ायदा नहीं है, जैसे मैंने और अपनी फर्स्ट वीडियोस में बताया था, क्योंकि सब में क्या है, first second third fourth, first second third fourth, चारों ऑप्शन इस प्रकार से दिए गए हैं, तो इसमें कोई बेनिफिट नहीं है। लेकिन एक ऑप्शन क्या है भाई हमारा, इसमें पता चल गया कि ओलियोग्राफी का क्या है, प्लानोग्राफी है, और थर्ड है इसमें, और थर्ड ऑप्शन एक ही है, ठीक है। तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तो इसमें चूज़ अपने आप इजीली हो ही गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, सामग्री तथा मूर्ति मीडियम को सुमेलित कीजिए, ठीक है। A side and B side, casting, modelling, carving, assemblies, ठीक है। आपको कास्टिंग, मॉडलिंग, कार्विंग ये मैंने फर्स्ट वीडियो में भी बताया था। अब असेंबलीज है, असेंबलीज क्या होता है? असेंबलीज जो होता है कि किसी चीज़ को असेंबल करना, किसी चीज़ को तैयार करना, एक रूप में लगाना, ठीक है। जैसे कि ये सपोज ये इस टाइप से कोई भी चीज़ हो गई, हमने इस प्रकार से बनाया कि कोई हमारी आकृति, कोई हमारा डिज़ाइन कुछ बन जाए, तो ये असेंबल करना है, ठीक, समझ गए। तो अब हम आइवरी के बारे में बात करते हैं कि आइवरी क्या है। आइवरी होता है कि हाथी दांत, ठीक है। आइवरी क्या होता है? हाथी दांत होता है। स्क्रैप वुड स्क्रैप वुड वही है कि असेंबल करना स्क्रैप वुड को, ठीक है। एल्यूमिनियम धातु है और वैक्स मोम होता है, ठीक। तो अब हम इसका मैच करते हैं, भाई कास्टिंग है, ठीक है। कास्टिंग हमने किसकी की थी, या तो हम वुड की करेंगे या हम किसी मेटल की करेंगे, ठीक है। तो इसमें हमारा क्या हो जाएगा, कास्टिंग एल्यूमिनियम आ जाएगा, धातु आ जाएगी, ठीक है। मॉडलिंग, मॉडलिंग हम किस चीज़ की करेंगे, किसी नम चीज़ की है, तो यहाँ पे नम चीज़ क्या है, वैक्स है, कि वैक्स को हम मॉडलिंग कर लेंगे, स्कल्पचर वगैरह कुछ भी बना लेंगे उसका, ठीक है। इसके बाद आता है कार्विंग। कार्विंग जो होगी वो हम किसकी करेंगे, आइवरी। आइवरी मतलब हाथी दांत की कार्विंग, कार्विंग हाथी दांत की नक्काशी, ठीक है। तो क्या है ये आइवरी नक्काशी जो होती है मूर्तियों को बनाने में, आभूषणों को बनाने में या सजावटी किसी भी चीज़ को बनाने में होती है, ठीक है। हाथी, हाथी दांत का जो प्रयोग होता है तो वो इन चीज़ों में होता है कि किसी आभूषण भी बनते हैं हाथी दांत के, मूर्तियाँ वगैरह बनती है तो उनको कार्विंग करके बनते हैं, ठीक है। हाथी दांत की नक्काशी कार्विंग, ठीक। असेंबली स्क्रैप वुड है, ठीक है, कि उसको असेंबल करना, ठीक। स्क्रैपिंग कर सकता है, ठीक है, वो किसी चीज़ को बना सकता है, असेंबल कर सकता है, ठीक है। तो इसमें स्क्रैप वुड दिया था तो स्क्रैप वुड हमने इसमें ले लिया, ठीक है। असेंबल हमने कुछ और भी ऑप्शन होता तो वो भी लग सकता था। सपोज स्टोन होता है, स्टोन के असेंबलिंग करना, उसको मैनेज करना कि जिससे हमारा कोई इमेज क्रिएट हो जाए, कोई पेंटिंग क्रिएट हो जाए, ठीक है। समझ में आ गए। अब हम इसका वो देखते हैं कि क्या है इसका ऑप्शन। अब हमने कास्टिंग को सॉरी, अब हमने कास्टिंग को किससे किया था, एल्यूमिनियम से किया था, तो फर्स्ट का हमारा थर्ड बनता है, ठीक है। तो दो ऑप्शन दिए गए हैं इसमें। मॉडलिंग का हमारा क्या था, मॉडलिंग का हमारा वैक्स था, तो बी का हमारा फोर्थ, ठीक है। तो हमारा ये वाला ऑप्शन बी हमारा सही है, ठीक है। अब हम ए बी सी डी करके इसका देखते हैं, ए बी सी और डी, ठीक। ए में क्या है, थर्ड है, और बी में क्या है, सेकंड दो बार आया हुआ है, ठीक है, कोई बात नहीं। इसके बाद सी में क्या है, फर्स्ट आया हुआ है, और डी में हमारा सेकंड दो बार आया हुआ है, ठीक है ना। आप देखो यहाँ कंफ्यूजन हो गया ना, दो बार सेकंड है, तो हमने किसको लिया कि ए में थर्ड और सी में फर्स्ट आए, ठीक है। तो ए में थर्ड और सी में फर्स्ट, तो किसमें है, ए में थर्ड और सी में फर्स्ट, इसी में ही है बस। तो हमने इसलिए इस टाइप से भी हम कर सकते हैं कि ए में थर्ड और सी में फर्स्ट, तो हमारा ये ऑप्शन करेक्ट है, ठीक। तो हमारा इस तरीके से भी हो सकता है क्वेश्चन सोल्व। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, स्क्रैपर का प्रयोग प्लेट पर किस लिए करते हैं, ठीक है। अब मैंने आपको बताया था स्क्रैपर, स्क्रैपर का अर्थ क्या होता है, स्क्रैपर एक खुरचनी होती है। क्या होती है, स्क्रैपर एक खुरचनी होती है, ठीक है।
खुरचनी होती है ये। और इसका प्रयोग क्या होगा? किसी चीज़ को स्क्रैपिंग में होगा। स्क्रैपर स्क्रैपिंग स्क्रैपर स्क्रैपिंग तो इसका स्क्रैपिंग आ जाएगा, ठीक है? और बर्निशिंग का चमकाने के लिए था, टेक्सचर टेक्सचर के लिए, पॉलिशिंग किसी चीज़ को चमकाने के लिए है। ये किसी चीज़ को सपाट करने के लिए, प्लेन करने के लिए और चमकाने के लिए बर्निशिंग का यूज़ होता है, ठीक है? तो स्क्रैपर का प्रयोग किस लिए होता है? स्क्रैपर का प्रयोग स्क्रैपिंग के लिए होता है, किसी चीज़ को खुरचने में होता है, ठीक? नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty one print making में किस प्रकार के पेपर पर स्टोन से ड्राइंग के इंप्रेशन को स्थानांतरित किया जाता है? किससे? स्टोन से, ठीक है? ड्राइंग के इंप्रेशन को ट्रांसफ़र किया जाता है, स्थानांतरित किया जाता है, तो किससे किया जाता है? ट्रेसिंग पेपर से नहीं किया जाता, स्टोन से, जिलेटिन पेपर से भी नहीं किया जाता, पोस्टर पेपर से भी नहीं किया जाता। तो ये कौन सा पेपर है? फ्रेंच ट्रांसफ़र पेपर है। इससे क्या होता है? स्टोन से ड्राइंग के इंप्रेशन को स्थानांतरित ट्रांसफ़र किया जाता है फ्रेंच ट्रांसफ़र पेपर से, ठीक। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, ये कल भी बताया था मैंने, भारत में प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना पोर्टुगीज द्वारा हुई थी, पंद्रह सौ छप्पन में हुई थी और गोवा में हुई थी, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, question number twenty three. Question number twenty three में क्या है? वुड एंग्रेविंग और मेटल एंग्रेविंग द्वारा छपाई को क्या कहते हैं, ठीक है। भाई वुड को क्या कहेंगे? अभी पहले भी ऑप्शंस में आया था वुड, वुड किसमें है? रिलीफ प्रिंटिंग में वुड है, और मेटल किसमें है? इंटेग्लियो में है, ठीक है। तो अब इसमें से ऑप्शन देख लेते हैं कौन सा है। तो ये इंटेग्लियो स्टेंसिल है, नहीं, रिलीफ प्रिंटिंग और इंटेग्लियो है, राइट, ठीक है। तो यही अपना आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो वुड एंग्रेविंग किसमें है? रिलीफ प्रिंटिंग में है, और मेटल एंग्रेविंग किसमें है? इंटेग्लियो प्रिंटिंग में है, ठीक है। अब अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, सही युग्म को मिलाइए साइड एंड बी साइड। तो फर्स्ट नंबर पे आता है स्टॉप मोशन। अब स्टॉप मोशन क्या होता है? स्टॉप मोशन जो है वो एक एनिमेटेड फिल्म मेकिंग टेक्निक है, ठीक है। एक एनिमेटेड फिल्म मेकिंग टेक्निक है, एनिमेटेड फिल्म बनाने की एक तकनीक है, ठीक है। अब सेकंड नंबर पे आता है मॉन्टेज। मॉन्टेज क्या है? मॉन्टेज जो है वो फिल्म को एडिटिंग करने की टेक्निक है। मॉन्टेज क्या है? फिल्म को एडिटिंग करने की टेक्निक है। अब इसके बाद आते हैं हम मोशन ब्लर्स पर। मोशन ब्लर्स एक टूल होता है जिससे किसी चीज़ को ब्लर किया जाता है। ब्लर मीन्स धुंधला। जैसे आप कैमरे में कोई भी पिक्चर क्लिक करते हो देन आप बैकग्राउंड को ब्लर कर देते हो, ठीक है। तो ऐसे ही क्या है, ये टूल है। तो मोशन ब्लर्स क्या है? टूल है, ठीक है। अब इसके बाद आते हैं लुमिरे ब्रदर्स पर, ठीक है। जो लुमिरे ब्रदर्स थे वे क्या हैं? वे एक फ्रांसीसी आविष्कारक है। कौन कैसे हैं? फ्रांसीसी आविष्कारक और फोटोग्राफिक उपकरणों के निर्माता हैं वे, ठीक है। तो इन्होंने एक क्या बनाई थी, एक फर्स्ट फर्स्ट मोशन पिक्चर कैमरा, ठीक, और प्रोजेक्टर इन्होंने रेडी किया था, ठीक है। इन्होंने क्या किया था, फर्स्ट मोशन पिक्चर कैमरा और एक प्रोजेक्टर इन्होंने रेडी किया था, ठीक है। और जिसमें, जिसको इन्होंने क्या नाम दिया था, जिसको सिनेमा के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से जाना जाता है, सिनेमा के नाम से जाना जाता है जिसको, ठीक है। अब जो Auguste Lumiere and his brother Louis Lumiere, ठीक है भाई, मैं इसमें ऑप्शन में क्या है, लुमिरे ब्रदर्स। अब लुमिरे ब्रदर्स का नाम क्या है, एक है अगस्ते लुमिरे और दूसरा है लुइस लुमिरे, ठीक है। उन्होंने एक मूवी क्रिएट की, कौन सी, मोशन पिक्चर, जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है workers living, workers leaving the Lumiere factory, ठीक है, workers leaving the Lumiere factory, ठीक है। और ये मूवी इन्होंने कब बनाई थी, ये मूवी इन्होंने अठारह सौ पचानवे ईस्वी में बनाई थी। कब बनाई थी, अठारह सौ पचानवे में। किसने बनाई थी, अगस्त्य लुमिरे ने और लुइस लुमिरे ने, ठीक है। और एक ऐसी पिक्चर है, ये एक मोशन पिक्चर है, फर्स्ट मोशन पिक्चर है इनकी, जिन्होंने अठारह सौ पचानवे ईस्वी में बनाई थी। तो अब की बार इसमें लुमिरे ब्रदर्स का ऐसे आ गया तो सेकंड टाइम ये भी पूछा जा सकता है कि मूवी कौन सी है, मूवी का नाम भी आ सकता है, ठीक है। तो तो अब देखते हैं स्टॉप मोशन। स्टॉप मोशन में मैंने क्या बताया था कि एनिमेटेड फिल्म है तो इसका संबंध एनिमेशन से हो जाएगा। मॉन्टेज मैंने बताया था कि एक प्रकार की एडिटिंग टेक्निक है, ठीक है, तो इसका संबंध एडिटिंग से हो जाएगा, विजुअल एडिटिंग। मोशन ब्लर्स में मैंने क्या बताया था, एक टूल है तो एक कंप्यूटर टूल हो जाएगा। जो मोशन ब्लर है वो फोटोग्राफी में यूज़ हो जाता है, तो फोटोग्राफी में यूज़ होता है, तो इसकी जगह कंप्यूटर टूल की जगह अगर फोटोग्राफी भी आता तो वो भी मैच हो सकता था, ठीक है। और लुमिरे ब्रदर्स का मैंने संबंध क्या बताया था कि लुमिरे ब्रदर्स ने एक प्रोजेक्टर और एक कैमरा तैयार किया था, जिसे किसके नाम से जाना जाता है कि सिनेमा के नाम से। फर्स्ट मोशन पिक्चर कैमरा और एक प्रोजेक्टर तैयार किया था जिसे सिनेमा के नाम से जाना जाता है। तो लुमिरे ब्रदर्स का संबंध किससे हो गया, सिनेमा से हो गया, ठीक है। फर्स्ट का हमारा सेकंड होता है, ठीक है, तो हमारा ए, सेकंड एक में ही है, ऑप्शन नंबर ए में, ठीक है। तो अब हम ए बी सी डी से भी देखते हैं क्या सही बैठता है। तो ए में क्या है, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ सभी ऑप्शन है। बी में फोर दो बार है तो यहाँ पे फोर लिख देंगे। सी में क्या है, फर्स्ट दो बार है तो फर्स्ट लिख देंगे। और डी में भी फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ है। तो हमारा बी में क्या आया था, फोर्थ आया था, और हमारा सी में वन आया था, तो बी का फोर्थ और हमारा सी का वन, तो ठीक है हमारा यही बैठ रहा है। तो बी का फोर सी का वन इसमें है, और बाकी क्या है मोशन और लुमिरे ब्रदर्स। तो मोशन क्या है? मोशन हमारा किसी चीज़ को हम किसी चीज़ को चलाएँगे, मोशन मीन्स गति, ठीक है, और किसमें होगी? एनिमेशन में ही होगी, ठीक है, तो उसका मैच इससे हो जाएगा, ठीक। तो थोड़ा बहुत हम अपनी जानकारी के अकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। ठीक है, फाइव पर थ्री डी एनिमेशन के चरणों का सही क्रम कौन सा है, हमें ये बताना है, ठीक है। तो इससे पहले हम एक पिक्चर देखते हैं अब, ठीक है, एक इमेज देखते हैं कि इसमें क्या है। तो इसमें देखिए, इसमें क्या है, सबसे पहले हमने क्रिएटिंग द स्टोरी बोर्ड, जो भी स्टोरी है हमारी उसको हमने क्रिएट किया है स्टोरी बोर्ड पर। फिर उसके बाद मेकिंग थ्री डी मॉडल्स, उसके बाद हम थ्री डी मॉडल्स बनाते हैं, ठीक है, एक मूवी के लिए। इसके बाद texturing, rigging and animation, texture डालते हैं, रिगिंग मतलब उनको मूवमेंट में लाना, ठीक, और उसके बाद एनिमेशन हो जाएगा, ठीक है। रिगिंग का मतलब वर्चुअल बॉन्ड से है, बॉन्ड से, जॉइंट से, मसल से, जो कि मॉडल को मूव करने के लिए परमिट करती है, ठीक है। फिर इसके बाद एनिमेशन हो जाएगा। फिर lightning and setup, setting up the camera, lightning की देखेंगे कहाँ लगानी है, कैमरे की सेटिंग वगैरह करेंगे। उसके बाद रेंडरिंग आता है। रेंडरिंग क्या है कि प्रस्तुतिकरण, प्रेजेंटेशन, ठीक है, कि जिसमें जो आकृतियाँ हैं वो स्क्रीन पर दर्शक के सामने, वो जो देखने वाले हैं उनके सामने कैसे उसको रिप्रेजेंट किया जाए, ठीक है, और उसमें इलेक्ट्रिक्स कलर कैसे प्रस्तुत किए जाएं, कैसे रिप्रेजेंट किए जाएं, पिक्सल में कौन सा कलर दिखाया जाए उनमें। तो जो रिप्रेजेंटेशन की जो प्रक्रिया होती है, प्रोसेस होता है, उसको क्या कहते हैं, रेंडरिंग कहते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद क्या है, compositing and applying special effect, जो भी स्पेशल इफेक्ट देने हैं हमें मूवी में वो हो जाएंगे, म्यूजिक वगैरह जो डालना है वो हो जाएगा, और फाइनल आउटपुट हो जाएगा, ठीक है। तो मेनली इसमें अब जो हमने दिखाया था, जो हमारा एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है, उसमें क्या था, उसमें मॉडलिंग है, ठीक है, तो हमने मॉडल बनाया, मॉडलिंग है तो हमने मॉडल बनाया। मॉडल के बाद उसमें क्या था कि हम क्या करेंगे, मॉडल के बाद हम टेक्सचर करेंगे, ठीक है, टेक्सचर डालेंगे, फिर रिगिंग है, मूवमेंट है, फिर उसके बाद क्या था, उसके बाद उसमें रेंडरिंग था, रेंडरिंग के हमें सबके सामने कैसे रिप्रेजेंट करना है, ठीक है, तो ये ऑप्शन थे उसमें। तो हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का क्या होगा भाई, हमने पहले क्या किया, मॉडल रेडी किया, मॉडल रेडी करने के बाद हमने टेक्सचर डाले, फिर मूवमेंट कराया, फिर हमने उसको रिप्रेजेंट किया, तो ठीक है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं हम।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, आविष्कृत होने के क्रम में निम्नलिखित को व्यवस्थित कीजिए कि किसका आविष्कार पहले हुआ है, ठीक है। तो अब हम कोई सा भी ऑप्शन लेते हैं, सपोज हमने लिथोग्राफी वाला ये लिया है तो सबसे पहले लिथोग्राफी हुई नहीं, सबसे पहले किसका हुआ था? वुड ब्लॉक प्रिंटिंग का हुआ था। किसका हुआ था? वुड ब्लॉक प्रिंटिंग का हुआ था। उसके बाद किसका हुआ था? भाई लेज़र प्रिंटिंग है नहीं है, तो लेज़र प्रिंटिंग लिथोग्राफी, तो लेज़र प्रिंटिंग तो भाई सबसे आखिरी में आएगी, ठीक है। मूवेबल टाइप्स आएगा, ठीक है, किसका आएगा? मूवेबल टाइप्स का। तो सबसे पहले वुड ब्लॉक प्रिंटिंग आएगी, फिर मूवेबल टाइप्स आएगा, फिर उसके बाद लिथोग्राफी आएगी, उसके बाद लेज़र प्रिंटिंग आएगी। तो first, second, third and fourth, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन सही बैठेगा? फर्स्ट में वुड ब्लॉक ये वाला है, वुड ब्लॉक का एक ही है, फिर मूवेबल टाइप्स है, फिर लिथोग्राफी है, फिर लेज़र प्रिंटिंग है। तो जो हमारा ऑप्शन है, हमें पता है कि भाई सबसे पहले वुड ब्लॉक प्रिंटिंग का ही आविष्कार हुआ था, तो वुड ब्लॉक इसमें क्या है, एक ही ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है, तो इसलिए कौन सा आ जाएगा? फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, भारत में लिथोग्राफी प्रेस की स्थापना 1825 में कहाँ हुई थी? तो 1825 ईस्वी में कलकत्ता में हुई थी, तो इसका कलकत्ता करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट पर, लकड़ी के छापे पर जापानी लोग रंग को किसके द्वारा फैलाते हैं? तो जो जापानी लोग हैं वो रंग को ब्रश के द्वारा फैलाते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर ब्रश से ऑप्शन ए है। अब इसमें एक डैबर भी है, डैबर क्या है इसके बारे में बताती हूँ कि डैबर क्या है, ठीक है। तो एक चमड़े से बना पैड है ये, ये आगे का लेदर का बना होता है, पीछे की लकड़ी होती है, हत्ता बना होता है, ठीक है, जिससे हम इसको पकड़ते हैं। तो एक चमड़े से बना पैड होता है। रोलर की अपेक्षा कलाकार उत्कीर्ण जो ब्लॉक है उसमें गहराई में स्याही लगाने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। तो डैबर का प्रयोग किसके लिए है? ब्लॉक में गहराई तक जो स्याही चली जाए उसके लिए वे डैबर का प्रयोग करते हैं। किसकी अपेक्षा? रोलर की अपेक्षा, ठीक है। तो अब इसका आंसर क्या था? जापानी लोग रंग को किसके द्वारा फैलाते हैं? ब्रश के द्वारा, ठीक है। अब हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, प्राथमिक यांत्रिक मुद्रण कहाँ शुरू हुआ था? यांत्रिक मुद्रण की बात हो रही है तो यांत्रिक मुद्रण कहाँ शुरू हुआ था? गोवा में शुरू हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी, लिथोग्राफी की प्रक्रिया में सतह कैसी होती है? लिथोग्राफी की प्रक्रिया में सतह, अभी मैंने आपको बताया था कि जो इसकी सतह होती है वो एकदम सपाट होती है, समतल होती है, किसी प्रकार का उभार नहीं होता इसमें, बिल्कुल एकदम प्लेन होती है, तो इसलिए इसको प्लेनोग्राफी भी बोलते हैं। तो अब इसमें हम इंटेग्लियो के बारे में भी जानते हैं। रेज्ड सरफेस प्रिंटिंग, रेज मतलब उठा हुआ, तो कौन सी हो गई रेज्ड वाली? रिलीफ प्रिंटिंग हो जाएगी, ठीक है। रेज मतलब उठा हुआ, उभार सतह वाली, तो अंतर सतह वाली हो गई, ये उभार सतह हो गई, ये प्लेनोग्राफी होगी। अब इसमें ऑप्शन ही अलग है, रोटोग्रेव्योरे। तो हम रोटोग्रेव्योरे के बारे में बात करेंगे कि रोटोग्रेव्योरे क्या है। तो रोटोग्रेव्योरे जो है वो एक प्रकार की इंटेग्लियो प्रिंटिंग प्रोसेस है और इसमें क्या होता है, एक सिलेंडर होता है। क्या होता है, एक सिलेंडर होता है इसमें। और इसका प्रयोग क्या है, इसका प्रयोग किस चीज़ में होता है? इसका प्रयोग होता है कॉमर्शियल यूज़ में, कॉमर्शियल प्रिंटिंग ऑफ मैगजीन्स में, पोस्ट कार्ड्स में या कार्डबोर्ड में और अदर प्रोडक्ट पैकेजिंग में इसका प्रयोग होता है। तो ग्रेवियर प्रिंटिंग में इमेज को एक सिलेंडर पर उकेरा जाता है, क्योंकि ऑफसेट प्रिंटिंग और फ्लेक्सोग्राफी की तरह यह एक रोटरी रोटरी प्रिंटिंग प्रेस का उपयोग करता है। कौन सी प्रिंटिंग प्रेस का उपयोग करता है? रोटरी, ठीक है। तो और किसकी तरह है? ऑफसेट प्रिंटिंग और फ्लेक्सोग्राफी की तरह, ठीक है। तो इसका लिथोग्राफी प्रक्रिया में की सतह कैसी होती है, ये हो जाएगी प्लेनोग्राफी, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Next question, question number thirty one है, ये यहाँ पर मिस हो गया, कोई बात नहीं, इसको आप थर्टी मान लीजिए, आगे की भी नंबरिंग गलत हो जाएंगी इसके अकॉर्डिंग तो अब, ठीक है। तो निम्नलिखित में किसका उपयोग कर विस्कोसिटी मुद्रण किया जाता है? विस्कोसिटी मुद्रण, ठीक है। अब विस्कोसिटी होती क्या है? तो विस्कोसिटी प्रक्रिया में क्या होता है, सिर्फ एक ही प्लेट होती है, ठीक है। क्या होती है? एक ही प्लेट होती है और उस पर बहुरंग छापा प्राप्त किया जाता है, मतलब अनेक रंगों का छापा इस पर प्राप्त किया जाता है, बहुरंग, ठीक है। और इसमें क्या होता है, प्लेट को इस प्रकार से एच किया जाता है, इस प्रकार से अम्लांकित किया जाता है प्लेट को कि उसमें विभिन्न स्तर की ऊंचाई नीचाई पैदा हो जाती है, ठीक है, ऊंचाई और नीचाई एचिंग के बाद, ठीक। और उसके बाद क्या करते हैं, विभिन्न नरमी के रोलर जैसे कठोर, मध्यम, मुलायम या नर्म, ठीक है, इस प्रकार के रोलरों द्वारा अलग-अलग रंगों को प्लेट पर लगाते हैं। बहुरंग लग है ना ये, तो अलग-अलग रंगों को हम प्लेट पर लगाते हैं। तो जो सबसे नर्म रोलर होगा उसको हम सबसे नीचे की तह तक स्याही लगाने के लिए प्रयोग करते हैं, ठीक है, कि जो सबसे नम सतह का रोलर होगा उसको सबसे नीचे वाली सतह पर हम लगाते हैं, ठीक है, उसमें इसका प्रयोग किया जाता है। तो अब इसमें क्या पूछा गया था कि किसका उपयोग का विस्कोसिटी मुद्रण किया जाता है? तैलीय पदार्थ का नहीं, रंग की विरलता का नहीं, प्लास्टिक सतह का नहीं, तो किसका? इसमें मैंने क्या बताया था, विभिन्न प्रकार के नरमी वाले रोलर होते हैं, ठीक है, कठोर भी होते हैं, मध्यम भी होते हैं, मुलायम भी होते हैं, नरम भी होते हैं, जिनका उपयोग अलग-अलग रंगों को लगाने के लिए करते हैं। तो विभिन्न कठोरता वाले, मतलब अलग-अलग प्रकार की कठोरता वाले रोलर, चाहे वो कठोर, मध्यम, मुलायम या नरम हो। तो ये विस्कोसिटी है, विस्कोसिटी में बहुरंग लगाते हैं, ठीक है, और एचिंग करते हैं, ऊंचाई नीचाई पैदा करते हैं और विभिन्न नरमी के रोलर द्वारा अनेक अलग रंगों को हम इसमें लगाते हैं, ठीक है। और जो सबसे नरम रोलर होगा उसको सबसे नीचे की सतह पर लगाएंगे, ठीक।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty one stone ware किससे निर्मित होता है? ठीक है, अब जो स्टोन वेयर है, स्टोन वेयर जो होता है क्ले से बनता है, ठीक है, और यह पोट्री में क्या है, यूज़ होता है पोट्री में। तो ये औरों की अपेक्षा बहुत ज़्यादा टिकाऊ है, मतलब stone ware is made from clay but is more durable, बहुत ज़्यादा टिकाऊ है than other kinds of pottery. अन्य प्रकार के मिट्टी के बर्तनों में ये अधिक टिकाऊ है, ठीक है। और आप इसको अपने घर में पा सकते हैं, जैसे कि कॉफ़ी मग जो होते हैं वो स्टोन वेयर से बने होते हैं, ठीक है, स्टोन वेयर के होते हैं। तो स्टोन वेयर क्या है, ये क्ले है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अश्फाल्टम, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, अश्फाल्टम नामक सामग्री को इनमें से एक भी कहा जाता है, मतलब इसका अश्फाल्टम का दूसरा नाम हो रहा है वो क्या है, रेजिन है, फ्रेंच चौक है, चारकोल है, बिटुमैन है। तो रेजिन, फ्रेंच चौक, चारकोल नहीं है, इसको बिटुमैन बोला जाता है, ठीक है। जो अश्फाल्टम है उसको, उसका दूसरा नाम बिटुमैन है, ठीक है। अब next question, question number thirty three, निम्नलिखित चरणों का सही क्रम बतलाइए, ठीक है। ये जो सही क्रम है ये एक स्कल्पचर का है, ठीक है। तो उसके लिए क्या है, सबसे पहले ड्राइंग बनेगी, किसी भी चीज़ के लिए क्या होगी, एक ड्राइंग होगी कि हमें बनाना क्या है। फिर उसके बाद हमने उसका एक रूप तैयार किया जिसको मैकेट बोला, ठीक है। फिर उसके बाद जो हमने रूप दे दिया, फिर उसके बाद उसकी क्या होगी, कार्विंग होगी। भाई हमें आँख बनानी है तो आँख को अच्छे से बनाएंगे तो उसकी कार्विंग करके ही बनाएंगे, ठीक है। फिर उसके बाद जब वो पूरा रेडी हो जाएगा then हम उस पर एक फिनिशिंग देंगे, ठीक है। तो सबसे पहले ड्राइंग, मैकेट, कार्विंग और फिनिशिंग, तो ये हो जाएगा इसका, ठीक। इसके बाद आते हैं हम क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर पर। सिल्क स्क्रीन प्रिंटिंग में प्रयुक्त सामग्री का सही क्रम बतलाना है, ठीक है। तो सिल्क स्क्रीन प्रिंटिंग के लिए हम सबसे पहले क्या लेते हैं, फ्रेम लेते हैं, और फ्रेम में हम क्या लगाते हैं, कपड़ा लगाते हैं। उस कपड़े का नाम क्या होता है, बोल्टिंग कपड़ा होता है, और वो अनेक मतलब अलग-अलग नंबर का होता है, मैश नंबर के आधार पर अनेक श्रेणियों में बटा हुआ होता है, ठीक है। जो हैश फोर से और हैश ट्वेंटी तक होता है। तो जितना मतलब मैश का जितना नंबर अधिक होगा तो उसके जो छेद होंगे वो बहुत सूक्ष्म होंगे, और जो सूक्ष्म छेद होंगे, ठीक है, छिद्र होंगे, वो ज़्यादा अच्छे रहते हैं, ठीक है, प्रिंटिंग के लिए। तो सबसे पहले फ्रेम लेंगे, ठीक है, और उसके बाद हम उस पर अपनी, अ, एक्सपोजिंग कर लेंगे, क्या इमेज को एक्सपोज कर लेंगे, ठीक है, और इमेज कर देंगे, और इमेज एक्सप-, अ, इमेज बनाने के बाद तो टेबल को एक्सपोज कर देंगे। फिर उसके बाद हम प्रिंटिंग टेबल पर जाएंगे और प्रिंटिंग टेबल पर स्क्वीजी के माध्यम से क्या करेंगे, हम, अ, इंक लगाएंगे और अपनी जिस भी चीज़ पर हमें छापना है, प्रिंट लेना है कपड़े पर, उस पर हम प्रिंट ले लेंगे। तो इसलिए सबसे पहले इसमें क्या आएगा, सबसे पहले फ्रेम है, फिर एक्सपोजिंग टेबल है, फिर प्रिंटिंग टेबल है, फिर स्कूजी है, ठीक है। तो इसका आंसर क्वेश्चन ऑप्शन नंबर सी है।
Next question, question number thirty five, lino etching में किस लिक्विड का प्रयोग होता है? लीनो एचिंग में किस लिक्विड का प्रयोग होता है? Sulphuric acid, nitric acid, sodium hydroxide acid या हाइड्रोक्लोरिक एसिड। तो इसमें किसका प्रयोग होता है? इसमें सोडियम हाइड्रोक्साइड एसिड का प्रयोग होता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.